तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, jawan ने कल शानदार 35 दिन कंप्लीट करके आज 36वें दिन में एंट्री मार ली है। भाई साहब मज़ा आ गया। jawan की ये लेगेसी यार याद रहेगी, ये अनबीटेबल लेगेसी याद रहेगी, अनडिस्प्यूटेड लेगेसी याद रहेगी। कैसे देखो, आज 36वें दिन तक आते आते हिंदी बेल्ट में, नॉर्थ बेल्ट में इतनी भयंकर पकड़ बना के रखी है। इस टाइम पे इतना क्राउड चल रहा है, इतनी कॉम्पिटिशन चल रहा है, फुकरे 3 अलग चल रही है, मिशन रानीगंज अलग चल रही है, उसके बाद वैक्सीन वॉर भी आई है, कहीं ना कहीं वो एक आध सोच खा रही है, वो भी खा रही है। गदर 2 भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सोच वो भी लेके बैठी पड़ी है। सनी देओल की बेटे की मूवी आई है दोनों, वो भी कुछ ना कुछ सो लेके बैठी पड़ी है। उसके बाद ठरकियों की फिल्म मैं एक बार के लिए कहूँगा कौन सी, thank you for coming, जहाँ पर वल्गैरिटी आपको ढेर सारी देखने को मिलने वाली है या मिल जाएगी, तो वहाँ पर भी उसने कुछ ना कुछ सोच ले रखे हैं। तो भाई साहब इतना कंपटीशन है, उसके बावजूद jawan आज डे 36 पे आकर हिंदी से ना कि सिर्फ लैक्स में कमाई कर रही है, करोड़ में कमाई कर रही है यार। सिंगल डे में करोड़ वहाँ कलेक्शन पहुँचना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है इतनी पुरानी मूवी के लिए। तो यार ऐसा तो नहीं है कि मिशन रानीगंज का कंटेंट बेकार है, बिल्कुल ज़बरदस्त कंटेंट है। फुकरे 3 क्या कॉमेडी फनकार में इस मूवी का नंबर 1 में नाम नहीं आता है? बिल्कुल आता है। लेकिन उसके बावजूद यहाँ आप देखो ना कि यार शाहरुख खान की क्या फैन फॉलोइंग है, क्या स्टारडम है। तो ये चीज़ प्रूव करती है भाई, अगर आपके कंटेंट में भी दम, आपकी फैन फॉलोइंग भी दमदार है, तो आपको कोई हरा नहीं सकता। और यस, ये शाहरुख खान प्रूव करते नजर आ रहे हैं। देखो इस साल की शुरुआत पठान से करी, उसके बाद अब jawan से जो तबाही मच रही है भाई देखने लायक है और ज़बरदस्त मज़ा आ रहा है। और जब डंकी आएगी, मैं कह रहा हूँ ना, सालार पे बहुत भारी पड़ने वाली है डंकी। शाहरुख खान इस बार प्रभास पर बहुत भारी पड़ने वाले हैं। देखो Prashanth Neel, I don't know वो ओवर कॉन्फिडेंस है कुछ भी है, देख उनको ये चीज़ रियलाइज होनी थी कि यार सालार प्रभास जो है उनकी फॉर्म इस टाइम इतनी बेकार चल रही है और उन्हें चाहिए था विदाउट कंपटीशन में अच्छा खासा कलेक्शन, लेकिन शाहरुख खान के सामने सीधे सीधे आ पाना बहुत भारी पड़ेगा भाई, बहुत भारी पड़ेगा। क्योंकि सालार का जो कंटेंट है ना, उस कंटेंट की औकात है कम से कम 1500 करोड़ कमाने की। लेकिन नॉर्थ बेल्ट में मुझे नहीं लग रहा कि यार सालार इतना कब्जा जमा पाएगी डंकी के सामने। तो अभी बात करते हैं jawan की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, वो आगे देख लेंगे डंकी और सालार के बीच में क्या होता है। लेकिन भाई साहब डंकी खा जाएगा नॉर्थ बेल्ट में, हिंदी बेल्ट में, ये तो है, लिख के ले लो। वही तो jawan की आज बात करते हैं, कितनी कलेक्शन मूवी ने कर ली है और कितनी कलेक्शन ये मूवी कर सकती है, कल का दिन कैसा रहा, आज का दिन कैसा चल रहा है, और जो नई ताज़ी फिल्में आई हैं इनको किस हद तक खदेड़ रही है ये मूवी। तो सभी चीज़ों पर एक एक करके बात करेंगे डिटेल टू डिटेल। लेकिन आपको क्या करना है, वीडियो के अंत तक जरूर जुड़े रहना है और वीडियो को एक लाइक जरूर करना है, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। अटली कुमार के डायरेक्शन में मात्र 300 करोड़ के टोटल भारी भरकम खर्चे में इस मूवी को कंप्लीट करा गया है, जिसके मेन लीड पर आपको the king Khan, Bollywood के बादशाह शाहरुख खान देखने को मिलेंगे। इसी के साथ शाहरुख खान के मल्टीपल रोल्स भी हैं, मल्टीपल कैमियोज भी देखने को मिलेंगे। सपोर्टिंग कास्ट मैं बार बार कह रहा हूँ, सपोर्टिंग कास्ट is amazing, क्योंकि इनका बहुत बड़ा योगदान है इस मूवी को यहाँ तक लाने में। उसके बाद निगेटिव रोल में Vijay Sethupathi, amazing job done by him, amazing super character को जो पकड़ा है उस बंदे ने भाई को निगेटिव में खतरनाक है, मतलब ओपोनेंट धांसू है, क्योंकि शाहरुख खान एक ज़बरदस्त एक्टर हैं, उनके सामने अपोनेंट भी बंदा होना चाहिए ज़बरदस्त। और यस, विजय सेतुपति ने अपनी भूमिका बहुत ही प्यारी तरीके से निभाई है। करप्शन एंड सोशियो पॉलिटिकल मुद्दों के ज़बरदस्त तरीके से बात उठाई गई है। साउथ के डायरेक्टर हैं तो साउथ का तड़का देखने को मिलेगा और वो ज़बरदस्त भी लगा। Content is super amazing, fabulous, fantastic. तो बात करते हैं बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। पहले 3 दिन का अगर मैं आपको बताऊं तो नेट इंडियन कलेक्शन से 205 करोड़ हो चुका था। फर्स्ट डे की कमाई थी, ओपनिंग करा था 130 करोड़ के भारी भरकम बजट के साथ। World wide box office collection की बात कर रहा हूँ। हफ्ता जब पहला कंप्लीट किया मूवी ने तो सिर्फ हिंदी से 327 करोड़ ये मूवी कमा चुकी थी। फास्टेस्ट 300 करोड़ के क्लब में एंट्री मारने वाली नंबर 1 ग्रॉसर मूवी पहुंच चुकी थी, जिसने एक ही हफ्ते में सिर्फ हिंदी से इतनी बड़ी कलेक्शन ली। पूरी दुनिया से 660 करोड़। और जब 10वें दिन तक आई मूवी तो यहाँ तक नेट इंडियन कलेक्शन 442 करोड़ हो चुका था और पूरी दुनिया से मूवी पहले 10 ही दिनों में 812 करोड़ कमा चुकी थी। सेकेंड वीक में ही कमाई करी थी मात्र 136 करोड़ की, सिर्फ सेकेंड वीक की कमाई है ये नेट इंडियन कलेक्शन से। उसके बाद सिर्फ हिंदी से 125 करोड़ आया था और जब शानदार 2 हफ्ते कंप्लीट किए इस मूवी ने तो 922 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन कर लिया था world wide box office collection के मामले में। 20वें दिन तक आते आते ये मूवी ज़बरदस्त तरीके से हुंकार भर चुकी थी और यहाँ तक आते आते बहुत सी बड़ी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड न कि सिर्फ world wide box office collection के मामले में तोड़ा था, सिर्फ हिंदी से कलेक्शन के मामले में नॉर्थ बेल्ट में जितनी कमाई करी उसके मामले में बड़ी बड़ी फिल्मों के लाइफ टाइम कलेक्शन के रिकॉर्ड को तोड़ दिया था। सिर्फ हिंदी से 515 करोड़ कमा चुकी थी और जबकि ब्रह्मास्त्र वॉर जैसी मूवी 400 या 450 करोड़ के आसपास ही टिकी थी। तो सिर्फ हिंदी से इस मूवी ने उन मूवियों के world wide life time box office collection के रिकॉर्ड को खदेड़ दिया था। थर्ड वीक की, सिर्फ थर्ड वीक की कमाई बताऊं तो 55.92 करोड़ था, जिसमें सिर्फ हिंदी से 52.06 करोड़ की कमाई करते नजर आई। लेकिन एक बात है, जवान ने इस बार तमिल तेलुगु से मतलब साउथ से जितना कलेक्शन लाया है आज तक कोई भी मूवी नहीं ला पाई है। लाइफ टाइम कलेक्शन इतना किसी का होता ही नहीं है जितना कि जवान ने किया है आज तक। बाय गॉड कोई भी मूवी अपनी 15 से 20 करोड़ ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही कमा पाती थी, लेकिन जवान ने जो मुमकिन करके दिखाया जो 55 करोड़ से ऊपर प्लस जा चुकी सिर्फ तमिल और तेलुगु लैंग्वेज में कलेक्शन के मामले में। 25वें दिन तक आते आते ये movie net Indian collection 607 crore cover up कर चुकी थी और नंबर 1 ग्रॉसर बनी थी, जो जिसने फास्टेस्ट 600 करोड़ के क्लब में ना कि सिर्फ एंट्री मारी बल्कि इस रिकॉर्ड को कोई टच भी नहीं कर पाया था और 600 करोड़ में नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में नंबर 1 ग्रॉसर अगेन बनी थी।
और यहाँ तक आते आते दुनिया से ये मूवी 1082 करोड़ कमा चुकी थी। इसी के साथ 31वां दिन सैटरडे और 32वां दिन संडे, फिफ्थ संडे और सैटरडे का फुल फायदा उठाया मूवी ने, ज़बरदस्त तरीके से कमाई करी है। और यहाँ पर मिशन रानीगंज, फुकरे 3, इन लोगों ने भी अच्छे खासे सोच खींचने की कोशिश करी और भी ज़्यादा पब्लिक खींचने की कोशिश करी, पर नाकाम रहे क्योंकि यहाँ पर मूवी ने बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन किया था। नेट इंडियन कलेक्शन 626 करोड़ हो चुका था, ओवरसीज से 376 करोड़ और ग्रॉस कलेक्शन वही 741 करोड़। और पूरी दुनिया से ये मूवी 32वें दिन तक, पांचवें संडे के एंड ऑफ the day तक 1117 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन ये मूवी कर चुकी थी। 1100 करोड़ मैं अगेन कह रहा हूं कि कोई भी मूवी यहां पर पहुंचने की सोच भी नहीं सकती थी। हिंदी बॉलीवुड की बात कर रहा हूं, हिंदी, और यहां से हिंदी मूवी ये अपनी न कि सिर्फ 1100 करोड़ में पहुंची, इसको क्रॉस भी किया। तो ज़बरदस्त ये लेगेसी याद रहेगी, ये मोमेंट याद रहेंगे। अब लेकिन 1100 करोड़ कौन पहुंच सकता है? सिर्फ एक ही फिल्म में पोटेंशियल दिख रहा है इस टाइम पर, कौन सी? टाइगर 3, बस यही पहुंच सकती है। एनिमल में भी वो पोटेंशियल है, बट एनिमल की साउथ में इतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं मिलेगा और ओवरसीज़ से इतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं आएगा, क्योंकि global fan following Salman Khan की और शाहरुख खान की ज़बरदस्त। बात करें 33वें दिन क्या धमाल मचाया मूवी ने, ज़बरदस्त तरीके से धमाल मचाया है। ओवरसीज से 376 करोड़ यहाँ पर आ चुका था मूवी का और पूरी दुनिया से 1119 करोड़ ये मूवी कमा चुकी थी एंड ऑफ the day तक, डे 33 के। बात करें डे 34 हिंदी से कितना है? 1.02 करोड़, तमिल तेलुगु से 2 लैक्स और टोटल नेट इंडियन कलेक्शन 1.04 करोड़ का हो जाता है। टोटल हिंदी से यहां तक हो चुका था पहले 34 दिन में 568 crore. Total net Indian collection हो गया था पहले 34 दिन का 627 करोड़, ग्रॉस कलेक्शन 745 करोड़ और ओवरसीज से 377 करोड़ ये मूवी कमा चुकी थी। उसके बाद ह्यूज कलेक्शन पूरी दुनिया से 1121 करोड़ में ये आ चुकी थी। बात करें कल यानी फिफ्थ वेडनेसडे की, यानी 35वें दिन की, तो कल तो वर्किंग डे था, कमाई स्लो ही देखने को मिली। यस, और वर्किंग डे में कमाई स्लो ही देखने को मिलती है। सिर्फ फ्राइडे में थोड़ा उछाल मारेगी क्योंकि सैटरडे का जो वीकेंड लग जाता है वहां पर, तो फ्राइडे एक अच्छा है कलेक्शन के लिए। उसके बाद सैटरडे भी अच्छा दिन होता है कलेक्शन के लिए और संडे में भी दिन में रनिंग ऑडियंस रहती है, नाइट में डाउन हो जाता है। तो कल हिंदी से ये मूवी कमा चुकी थी 1 करोड़ का टोटल कलेक्शन और तीनों लैंग्वेज को मिला के 1.03 करोड़ का ह्यूज ह्यूज कलेक्शन। तो वही मैं कह रहा हूँ ना कि 35वें दिन तक आते आते ये मूवी 1 करोड़ की सिंगल डे में कलेक्शन कर रही है। अमेजिंग कलेक्शन, ह्यूज कलेक्शन मैं कह रहा हूँ, ज़बरदस्त लेगेसी है इस मूवी की। इसी के साथ टोटल हिंदी से हो चुका था 569.45 crore, total net Indian collection हो चुका था 628.11 करोड़ और तीनों लैंग्वेज को मिलाकर हुआ था ये कलेक्शन। तो ग्रॉस कल 1.5 करोड़ रहा है, पूरी दुनिया से 2 करोड़ आता दिखा है और पहले 35 दिन में ग्रॉस कलेक्शन हो जाता है 747 करोड़, ओवरसीज से हो चुका है 377.5 करोड़। इसी के साथ पूरी दुनिया से मूवी 35 दिन में, पहले 35 दिन में 1123 करोड़ कल एंड ऑफ the day तक कवर कर चुकी थी। बात करें आज यानी 36वें दिन यानी आज थर्सडे की कैसी ग्रोथ है, तो आज भी वर्किंग डे है, डिप जरूर देखने को मिलेगी। साथ में मिशन रानीगंज भी अच्छे खासे शोज अपने खाते में ले चुकी है और फुकरे 3 भी ये मूवी, ये दोनों मूवी लय में आ चुकी हैं, इसलिए jawan को कहीं ना कहीं काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा है। लेकिन मैं सही बताऊँ, स्ट्रगल ईजिली करके जा रही है, अच्छे खासे नंबर लेकर आ रही है, क्योंकि जितनी कमाई इसने करनी थी इसने कर ली है। अब ये यहाँ पर बाकी फिल्मों के करियर की धज्जियाँ उड़ा रही है, जिनके बाद इतना सॉलिड कंटेंट होने के बावजूद भी उन्हें इतना स्ट्रगल करना पड़ रहा है अच्छी खासी कलेक्शन लाने के लिए। और बाकी फिल्मों की तो मैं बात ही नहीं करूँगा, वो सनी देओल के बेटे की जो दोनों मूवी है, thank you for coming, vaccine war, the great Indian family और गदर 2, ये तो सब इराडिकेट हो चुकी है, इनका तो कोई नाम ही नहीं आ रहा है। तो यस, आज की ओवरऑल ऑक्यूपेंसी 8 से 10% की हो चुकी है और 1 करोड़ की कमाई टोटल नेट इंडियन कलेक्शन से आज करते नजर आए, जिसमें सिर्फ हिंदी से 98 या 97 लाख का कलेक्शन देखने को मिल रहा है और पूरी दुनिया से 2 करोड़ की कमाई करते आज भी नजर आ रही है ये मूवी। इसी के साथ सिर्फ हिंदी से पहले 36 ही दिन में 570.45 करोड़ का मार्वलस आंकड़ा अपने नाम कर लेगी। इसी के साथ पहले 36 ही दिनों में या एंड ऑफ the day तक 629.11 करोड़ का क्लब में एंट्री मार लेगी मूवी और पूरी दुनिया से आज एंड ऑफ the day तक 1125 करोड़ का marvellous and huge huge collection ये मूवी कंप्लीट कर लेगी, अपने खाते में रख लेगी। और यहाँ तक आते आते बस पठान का एक रिकॉर्ड बचता है इस मूवी को खदेड़ने के लिए, बीट डाउन करने के लिए, कौन सा, ओवरसीज से 400 करोड़ का कवर अप करने के लिए। आज एंड ऑफ the day तक 378 या 378.5 करोड़ के आसपास नज़र आ रहा है कलेक्शन। तो अगर 19 से 20 तारीख से पहले अगर ये मूवी आ जाती है तो यस, ये कंप्लीट कर जाएगी और 1150 करोड़ का आंकड़ा कंप्लीट करने के लिए इस मूवी को अभी मात्र 25 करोड़ और चाहिए। तो मैं मान के चल रहा हूँ ये मूवी ज़बरदस्त तरीके से कंप्लीट कर लेगी। आपकी क्या राय है, क्या ये पठान के 400 करोड़ के ओवरसीज़ के कलेक्शन के रिकॉर्ड को खदेड़ देगी और क्या ये मूवी लाइफ टाइम कलेक्शन 1150 करोड़ या फिर 1145 करोड़ कवर अप कर जाएगी, टच कर जाएगी? जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।